नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुला राशि के महाराशि फल के बारे में कि यह दिन तुला राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, किन किन चीज़ों से इनको फायदा होगा और किन चीज़ों से इनको सावधान रहना होगा, इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें जिससे समय समय पर हमारी न्यू वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कि कैसा रहेगा तुला राशि वालों के लिए आज का दिन। सबसे पहले बात करते हैं क्या आज आपके लिए पॉजिटिव रहने वाला है।
दोस्तों, आज के लिए आपका दिन सुखद शांतिपूर्ण व्यतीत होगा। प्रभावशाली लोगों से संपर्क बनेंगे तथा किसी समस्या का भी समाधान मिलेगा। प्रॉपर्टी संबंधित कोई रुका हुआ कार्य संपन्न हो सकता है। निकट संबंधी के साथ गेट टुगेदर संबंधित प्रोग्राम बनेंगे। किसी विशेष कार्य के प्रति चल रहे प्रयासों के आज बेहतरीन परिणाम मिलेंगे, लेकिन अपने वसूलों के साथ आप किसी भी प्रकार का समझौता नहीं करें। इससे समाज में उचित सम्मान बना रहेगा। विद्यार्थी वर्ग अपने प्रोजेक्ट को पूरा करने में समक्ष भी रहेंगे। दोस्तों, आपके नए विचार तथा जागरूकता आपके आत्मविश्वास तथा आत्मबल को प्रबल करेंगे। महिला वर्ग विशेष रूप से अपने प्रति सजग रहेंगे और सफलता भी प्राप्ति करेगी। कोई रुका हुआ या उधार दिया हुआ पैसे की आपसी संभव है। दोस्तों, आपको जो अच्छा लगता है उस काम में समय बिताएं, इससे आपको शांति और ऊर्जा मिलेगी। अपने कामों को बहुत सावधानी और कुशलता से कर पाएंगे। संतान की ओर से कोई चिंता दूर होगी। मांगलिक कार्य समाचार मिलने से मन प्रसन्न रहेगा। रुका हुआ या उधार दिया हुआ पैसे की तगाजा करने के लिए समय बहुत ही अनुकूल है। परिवार के लिए साथ शॉपिंग आदि में भी बेहतरीन समय व्यतीत होगा। युवाओं को अपना कोई लक्ष्य हासिल करने में किसी अनुभवी व्यक्ति का भी सहयोग मिलेगा। दोस्तों, आज आपके लिए अनुकूल स्थिति बनी हुई है। पिछले कुछ समय से चल रही कड़ी मेहनत के आज उचित परिणाम मिलने वाले हैं। आपको अपने छवि और अधिक बेहतर बनाने का मौका भी मिलेगा। किसी समस्या का समाधान मिलने में किसी प्रिय मित्र का विशेष सहयोग रहेगा। साथ ही साथ आपकी मेहनत और सूझबूझ से आपकी उम्मीदें तथा आशाएं पूरी होगी। जोखिम भरे कामों में दिलचस्पी रहेगी और आनंद भी महसूस होगा। सामाजिक गतिविधियों में भी योगदान रहेगा। वार्तालाप अथवा बातचीत के माध्यम से कुछ महत्वपूर्ण कार्य भी संपन्न होंगे। परिवार में किसी विशेष कार्य को लेकर आपसी वार्तालाप होगा। आपके निर्णय को विशेष प्राथमिकता भी मिल सकती है। विद्यार्थियों को अपनी मेहनत की उचित परिणाम मिलने से मन प्रसन्न रहेगा और मनोबल भी बढ़ेगा।
किसी विशेष कार्य को लेकर चल रहे प्रयासों में निश्चित ही आपको सफलता मिलने वाली है। विरोधी आपके व्यक्तित्व के आगे परास्त होंगे। युवा वर्ग अपने करियर को लेकर सजग रहेंगे और सफल भी होंगे। साथ ही साथ दोस्तों, कोई शुभ समाचार मिलने से मन प्रफुल्लित रहेगा। दोस्तों, भगवान सूर्यदेव के आशीर्वाद से आज आपकी उन्नति का कोई रास्ता खुलने वाला है। सकारात्मक और अनुभवी लोगों का मार्गदर्शन भी बना रहेगा, जिससे आपकी जीवन शैली को और अधिक बेहतर बना सकेंगे। इनके साथ ही साथ दोस्तों, आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी। किसी के साथ भी व्यर्थ के वाद विवाद में ना ही पड़े तो अच्छा है। किसी उलझे हुए मामले को सुलझाने के लिए बहुत अधिक धैर्य की जरूरत है। दूसरों के व्यक्तिगत मामले में सुलझाने के चक्कर में आप खुद किसी विपत्ति में भी फंस सकते हैं। इन पर आप बहुत ही ध्यान रखें। साथ ही साथ दोस्तों, व्यर्थ की नोक-झोंक तथा वाद विवाद से दूर रहें, अन्यथा लेने के देने भी पड़ सकते हैं। अपनी व्यावसायिक पार्टियों के साथ संपर्क में रहें, अपने कामों से संबंधित जानकारियों को आदान प्रदान करें। इससे निश्चित ही आपको कुछ उपलब्धि हासिल होगी। यह समय की गई मेहनत के निकट भविष्य में बेहतरीन परिणाम मिलने वाले हैं। इस समय किसी भी तरह की सरकारी कार्रवाई को स्थगित रखना बेहतर होगा, क्योंकि दिक्कतें बढ़ सकती है। आप अपने ईगो और गुस्से पर कंट्रोल रखें, क्योंकि इसकी वजह से दोस्ती से कुछ दोस्तों के साथ मनमुटाव हो सकता है। साथ ही साथ दोस्तों, ध्यान रखें कि अनुचित कार्य में रुचि न लें, वरना आपकी मान सम्मान पर आंच आ सकती है।
कोई भी निवेश संबंधी फैसला बहुत ही सोच विचार कर करें अथवा फिलहाल टाल ही दें। अपने प्रतिनिधियों की गतिविधियों को नजरअंदाज न करें, अन्यथा आप किसी परेशानी में पड़ सकते हैं। यह समय बहुत ही चौकन्ना रहने का है। दोस्तों, अपने गुस्से और ईगो पर काबू रखें। इस समय भाइयों के साथ भी किसी बात को लेकर कुछ कहा सुनी हो सकता है। दोस्तों, गुस्सा आदमी को कभी कामयाब नहीं करता है, वह पीछे की ओर धकेलता है। इसलिए दोस्तों, गुस्से पर काबू रखें। अब हर कार्य में, हर तरक्की में आगे बढ़ने की संभावना जरूर रहेगी। दोस्तों, वाहन अथवा घर की मरम्मत को लेकर बड़ा खर्चा सामने आ सकता है। किसी पारिवारिक सदस्य के विवाहित जीवन में चल रही परेशानियां को लेकर चिंता रहेगी। हालांकि आपके सुझाव से परिस्थितियां काफी हद तक सामान्य हो जाएगी, इसलिए आप घबराए नहीं। हौसला रखने से सभी काम सफलतापूर्वक हो जाएंगे। दोस्तों, ड्राइव करते समय ट्रैफिक नियमों का पूरा ध्यान रखें। जरा सी सावधानी आपको कानूनी पचड़े में फंसा सकती है। यह समय बहुत ही धैर्य और संयम से व्यतीत करने का है। दोस्तों, आय के साथ साथ व्यय की भी स्थिति बनी रहेगी। बच्चों पर कठोर नियंत्रण न रख के मित्रवत व्यवहार करें। अपनी कोई भी योजना किसी के समक्ष शेयर न करें। युवा वर्ग घूमने फिरने में अपना समय व्यतीत करके अपना ही नुकसान कर बैठेंगे। दोपहर बाद गृह स्थिति कुछ विपरीत होगी। मन में कुछ नकारात्मक विचार उठ सकते हैं। घर के किसी बुजुर्ग के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखने की जरूरत है। दोस्तों, व्यावसायिक कामकाज की अधिकता बनी रहेगी, परंतु उचित कार्यप्रणाली और सूझबूझ द्वारा अधिकतर काम समय पर निपट भी जाएगा। आपकी कोई योजना सफल होगी। स्थान परिवर्तन के योग बन रहे हैं, जो कि लाभदायक रहेंगे।
दोस्तों, भगवान की कृपा से आप व्यवसाय में कोई भी पूंजी लगाएंगे तो आपको अवश्य सफलता मिलेंगे और कई उन्नतियां, कई चमत्कार भी हासिल करेंगे। व्यवसायिक स्थिति में सुधार आएगा, महत्वपूर्ण ऑर्डर मिल सकते हैं। कार्यक्षेत्र में किसी प्रकार का परिवर्तन करना भी लाभदायक रहेगा। सरकारी नौकरी में सहकर्मियों के साथ कुछ मतभेद जैसी स्थिति बन रही है, जिसकी वजह से स्थिति कुछ तनावपूर्ण रहेगी। दोस्तों, पार्टनरशिप संबंधी व्यवसाय में अभी कोई भी निवेश न करें तथा वर्तमान स्थिति पर ही ध्यान दें। कार्यक्षेत्र में कुछ सुधार संबंधी कार्य में बहुत अधिक खर्चा हो सकता है, परंतु आय के स्रोत में भी बढ़ेंगे, इसलिए आर्थिक समस्या नहीं आएगी। दोस्तों, इस समय व्यवसाय से संबंधित कुछ अनुकूल गृहस्थी बनी हुई है। कार्यक्षेत्र में लिए गए ठोस तथा महत्वपूर्ण निर्णय सफल रहेंगे। दोस्तों, व्यावसायिक पेमेंट मिलने से कुछ राहत मिलेगी। पिछले कुछ समय से आर्थिक दिक्कतों की वजह से प्रोडक्शन के जो कार्य रुके हुए थे उनमें गति आएगी। नौकरी पेशा लोगों को ऑफिशियल यात्रा करनी पड़ सकती है। आपके कार्यक्षेत्र में स्टाफ और कर्मचारियों को अनुशासन में रखना जरूरी है। बेहतर है कि सभी काम अपने देखरेख में ही करवाएं। बिजनेस कामों में किसी प्रकार का रिस्क लेने के प्रयास न करें। नौकरी पेशा व्यक्तियों को कार्य की अधिकता की वजह से आज भी समय देना पड़ सकता है। इसमें कुछ चुनौतियां बनी रहेगी। व्यवसाय में वर्तमान परिस्थितियों पर ही ध्यान दें, क्योंकि कोई भी महत्वपूर्ण कार्य को करने से पहले उसके बारे में पूरी जानकारी हासिल करना जरूरी है। हालांकि किसी नजदीकी मित्र की सलाह से आपका कोई रुका हुआ कार्य संपन्न हो सकता है। तो आपके लव लाइफ की बात करें तो पति पत्नी के बीच उचित सामंजस्य बना रहेगा। प्रेम तथा रोमांस में नई संभावना बन सकती है। पति पत्नी के बीच घर की किसी समस्या को लेकर वाद विवाद की स्थिति बन सकती है। बेहतर होगा कि घर की बातें बाहर न आने दें। प्रेम तथा रोमांस में नई संभावना बन सकती है। दाम्पत्य जीवन में सुख शांति बनी रहेगी। घर के बुजुर्गों का स्नेह व आशीर्वाद भी आपके मनोबल बनाकर रखेगा। प्रेम संबंध में भी नजदीकियां बढ़ेगी। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में बात करें तो मौसम के बदलाव का असर स्वास्थ्य पर पड़ सकता है। थकान और सुस्ती हावी रहेगी। दोस्तों, आज आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा, परंतु वर्तमान मौसम बदलाव से अपना बचाव अवश्य रखें। मौसम के बदलाव का असर स्वास्थ्य पर पड़ सकता है। थकान और सुस्ती हावी रहेगी। दोस्तों, शारीरिक स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। आप अपने कार्यों को बेहतरीन तरीके से ऊर्जा से पूर्ण कर पाएंगे। वर्तमान मौसम का नकारात्मक असर आपके स्वास्थ्य पर पड़ सकता है। स्वास्थ्य को लेकर किसी भी तरह की लापरवाही न करें। आप स्वयं में ताजगी व ऊर्जा से भरपूर महसूस करेंगे। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, आज भगवान सूर्य को पूजा करने का दिन है। आप स्नान निर्वत होके बगैर मन में किसी तरह की शंका लाए मन में ही मन सूर्योदय को प्रणाम करते हुए पूर्व दिशा की ओर मुंह करके सूर्योदय की पूजा करें और तांबे के बर्तन से सूर्योदय को अर्घ प्रदान करें। सूर्य को अर्घ देते समय जल में लाल फूल और थोड़ा सा कुमकुम भी डालें। इस उपाय को करने से भगवान सूर्य की शीघ्र ही कृपा प्राप्त होती है और आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएंगे। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग सादा है और भाग्यशाली अंक 8 है। दोस्तों, सूर्यदेव का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो, सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय सूर्यदेव जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।